सो हेलो एवरीवन मेरा नाम है अनंत कुमार और आप सभी का स्वागत है हमारे इस यूट्यूब चैनल पे। आप यार किसी भी एज में हो, आप स्टूडेंट हो या फिर आप अपने थर्टीज़ में हो, फोर्टीज़ में हो, सिक्सटीज़ में हो, एक ऐसी चीज़ है जो आप सभी को करनी चाहिए, book reading. यार book reading एक ऐसी स्किल है, एक ऐसी आर्ट है जो आपको करनी चाहिए, क्योंकि ये अलग-अलग फील्ड्स में हमें एक्सप्लोर करने का मौका देती है बिना उनमें एंटर किए। तो आज उन्हीं बुक्स में से कुछ बुक्स की हम बात करने वाले हैं। तो चलिए आज का अपना वीडियो फटाफट से स्टार्ट करते हैं। और अभी तक आपने अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दो, बेल आइकन दबा देना ताकि ऐसा कोई भी वीडियो आप मिस ना कर पाओ। जैसे ही वीडियो अपलोड हो आपको सबसे पहले नोटिफिकेशन आ जाए। सबसे पहले बुक की बात कर लेते हैं तो आ जाती है यार आपकी साइकोलॉजी ऑफ मनी। ये रिसेंटली मैं पढ़ रहा था इसलिए आपको सबसे पहले बता रहा हूँ। इस बुक में यार आपको स्टॉक मार्केट और बिजनेस के बारे में बताया जाता है और साथ ही साथ लोग पैसे के बारे में क्या सोचते हैं उसके बारे में भी इसमें बहुत अच्छे से एक्सप्लेन किया हुआ है। तो अगर आप स्टॉक मार्केट, बिजनेस और पैसे से रिलेटेड कुछ भी जानना चाहते हैं तो बुक पढ़ सकते हैं साइकोलॉजी ऑफ मनी। अगली बुक की बात करें तो आपकी आ जाती है the richest man in Babylon. ये एक ऐसी बुक है यार जिसमें आपको सेविंग के तरीके बताए जाते हैं कि आप अगर मंथली, जैसे कि अगर एक तरीका बताऊं तो अगर आप मंथली एक्स अमाउंट कमाते हैं तो आप उसका वन बाई टेंथ अपने पास पहले सेव कर लेंगे, बाकी जो बचा हुआ अमाउंट होगा उससे आप खर्चा करेंगे। तो बहुत ही छोटी सी बुक है, वो नब्बे है सौ पेज की बुक होगी, इससे ज़्यादा पेजेस की नहीं है। बहुत ही सस्ती और बहुत ही छोटी बुक है, तो आप इसको परचेस कर सकते हैं और जल्दी से ख़त्म कर सकते हैं। अगली जो बुक आती है वो हमारी है यार the monk who sold his Ferrari. अभी एक ऐसी बुक है जिसमें एक आदमी होता है, वो अपने जीवन के बहुत ही सक्सेस लेवल पे चला जाता है, लेकिन उसको वहाँ पर खुशियाँ नहीं मिल रही होती, उसकी हेल्थ ख़राब हो जाती है, बहुत कुछ हो जाता है और फिर वो मॉन्क बनता है एट the and, मतलब अपनी फरारी वगैरह सब कुछ छोड़ छाड़ के वो एक मॉन्क बनता है एंड then finally उसको जो मन की शांति होती है वो प्राप्त होती है। तो ये बुक भी आपकी self growth में बहुत ज़्यादा हेल्प कर सकती है। अगली बुक की बात करें तो आपकी यार बेस्ट बुकों में से एक आ जाती है जिसका नाम है थिंक एंड ग्रो रिच। जो इनके ऑथर है यार उन्होंने बहुत सारे सक्सेसफुल लोगों के इंटरव्यूज लिए, उससे जो उन्हें पता लगा उसकी हेल्प से उन्होंने ये बुक लिखी है। तो ये बुक बहुत ही अच्छी है, अगर आप बिजनेस में या फिर आप पैसे के फील्ड में जाना चाहते हो तो आप ये बुक रीड कर सकते हैं। अगली बुक जो मैं आपको रिकमेंड करना चाहूँगा वो आप कह रहती है the subtle art of not giving a F. मतलब ये एक ऐसी बुक है यार जो आपको एक अलग ही लेवल के थॉट्स देगी, अलग ही लेवल की आपको देखने का तरीका देगी, मतलब दिखाएगी कि आप किन किन चीज़ों को इंपॉर्टेंस दें और किन किन चीज़ों को इंपॉर्टेंस ना दें लाइफ में। तो बहुत ही अच्छी बुक है, आपको बहुत ही प्यारी ये लगने वाली है। अगली बुक की बात करें तो आप कहते हैं रिच डैड पुअर डैड। ये एक ऐसी बुक है जो आपको एसेट्स बनाना सिखाएगी, आपको रियल एस्टेट के बारे में बहुत ज़्यादा बहुत ही डीप नॉलेज देने की पूरी कोशिश करेगी और सिखाएगी कि आप कैसे अपने पैसे से एसेट्स बनाएं, वो एसेट्स आपके लिए और पैसा जनरेट करेंगे और आप और पैसे से और एसेट्स बना सकते हैं। और जब उनसे कुछ प्रॉफिट होगा, जब आपके एसेट्स पैसे बनाने लगेंगे तो आप उन पैसों में से कुछ पैसा अपने लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। मतलब आपका जो पूरा का पूरा खर्चा है वो आपके एसेट्स के अर्निंग पे होगा, ना कि आपकी अर्निंग पे। तो बहुत ही अच्छी बुक है यार, और बहुत ही एकदम से आप इसको ख़त्म कर दोगे। जब मैंने पढ़ना स्टार्ट करा था तो मुझे पता भी नहीं चला कि मैंने 40 50 100 पेज इसके कब ख़त्म कर दिए थे। तो आपको ये बुक बहुत ही पसंद आने वाली है। बुक का नाम है the rich dad poor dad. अगली बुक की बात करें और आज की last book how to win friends and influence people. ये एक ऐसी बुक है जो कम्युनिकेशन स्किल के फील्ड में आपकी बहुत अच्छी है। लोगों से बात कैसे करें, लोगों से मिलें तो हाथ कैसे मिलाएं, उनसे अगर आप पहली बार मिल रहे हैं तो कैसे बात करें, सेकंड टाइम मिल रहे हैं तो कैसे बात करें, और आपको कौन-कौन सी चीज़ें यूज़ करनी चाहिए बात करते टाइम, कौन-कौन सी चीज़ें यूज़ नहीं करनी चाहिए। तो ये एक ऐसी बुक है जो आपको कम्युनिकेशन स्किल के फील्ड में बहुत आगे ले जाएगी। पब्लिक स्पीकिंग अगर आप करना चाहते हैं, लोगों से मिलना चाहते हैं, अलग-अलग लोगों से मिलने में आप थोड़े से इंट्रोवर्ट हैं लेकिन एक्सट्रोवर्ट बनना चाहते हैं, तो ये बुक आपकी बहुत ज़्यादा हेल्प कर सकती है। ये एक ऐसी बुक है यार, जब मैंने पढ़नी स्टार्ट करी तो मेरे कुछ सीनियर्स थे, उन्होंने पूछा था कि यार क्या करते हो, मैंने कहा book reading भी करता हूँ साथ साथ। तो उन्होंने पूछा कौन सी बुक पढ़ रहे हो अभी रिसेंटली, मैंने कहा how to win friends and influence people. तो इसमें इन्फ्लुएंस आ रहा था, तो उन्होंने मेरा मजाक उड़ाने की कोशिश करी कि इन्फ्लुएंस करेंगे ये वो, लेकिन आप अगर इसको पढ़ोगे तो आपको ही सिर्फ पता लगेगा कि कम्युनिकेशन स्किल्स इस बुक से कितनी बेहतर हो सकती हैं। ये एक ऐसी बुक है जो मैंने 2-3 बार पढ़ी थी और आपको भी 2-3 बार पढ़नी चाहिए, तभी आपकी इससे बहुत ज़्यादा हेल्प हो रही होगी। तो भैया कितने दिन में एक बुक ख़त्म कर देनी चाहिए? यार देखो, मैं एक हफ्ते में या 2 हफ्ते में एक बुक ख़त्म कर देता हूँ। आप अपने हिसाब से कर सकते हो, कोई ज़रूरी नहीं है कि आपको 2 हफ्ते में ही करनी है। आप एक महीने में, 1.5 महीने में एक बुक ख़त्म कर सकते हो। धीरे धीरे वो आपकी स्पीड, स्पीड जो है वो इंक्रीज़ होना स्टार्ट होगी और फिर आप रेगुलर बन जाओगे तो आप एक हफ्ते में भी एक बुक ख़त्म कर सकते हो। मेरे एग्जाम्स आ जाते हैं या कुछ हो जाता है तो मैं काफ़ी लेट भी हो जाता हूँ book reading में, तो आप उसके हिसाब से, अपने हिसाब से जैसा आपका शेड्यूल है, डेली आधा घंटा, 1 घंटा, 20-25 पेज, 30 पेज आप book reading ज़रूर करें, इससे आपको बहुत ज़्यादा हेल्प मिलने वाली है। तो होपफुली यार ये वीडियो आपको बहुत ज़्यादा पसंद आई होगी। अगर आपके पसंद आई है तो आप इस वीडियो को लाइक कर सकते हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और बेल आइकन दबा सकते हैं, ताकि ऐसा कोई भी वीडियो आगे से आने वाले टाइम में अपलोड हो तो आपको उसको नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल जाए। मिलते हैं यार अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।